agra में दबंगों ने अपनी दबंगई अब मासूम बच्चों पर भी दिखानी शुरू कर दी है। दरअसल 1 अक्टूबर को सुबह 8 बजे फतेहपुर सिकरी थाना क्षेत्र के गांव उंदेरा में एक ही परिवार के 6 बच्चे स्कूल पढ़ने के लिए घर से निकले थे। सभी बच्चे स्कूल वैन से पढ़ने जाते थे। आरोप है कि स्कूल जाते समय रास्ते में ही गांव के 3 लोगों ने बच्चों से जाति सूचक शब्दों का प्रयोग किया, जिसका गाड़ी में बैठे एक बच्चे ने विरोध करना शुरू कर दिया। बच्चे के विरोध करने पर आरोपी उग्र हो गए। बच्चे को आरोपियों ने वैन से बाहर खींच लिया और उसके साथ मारपिटाई करनी शुरू कर दी। इस मारपिटाई में बच्चे घायल हो गए। घटना के बाद घायल बच्चे परिजन के साथ शिकायत करने थाना फतेहपुर सिकरी पहुंचे, जहां घायल बच्चे के पिता ने बताया कि पुलिस पहले तो टाला मटोली करती रही और उसके बाद काफी देर रात में मुकदमा दर्ज किया।
मैं यहाँ पर था भी नहीं, मैं कहीं काम से गया हुआ था अपने रोजगार के लिए। तो मेरी वाइफ ने मुझे बताया गया कि ऐसे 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 घटना हो गई है। मैं लगभग 9 बजे आ गया था। 9 बजे के 6 मिनट पर 100 डायल को मैंने फ़ोन किया तो तुरंत 100 डायल आ गई थी। 100 डायल ने बोला कि थाना फतेहपुर सिकरी चलो, वहाँ आप रिपोर्ट दर्ज कराएं। मैंने वहाँ रिपोर्ट दर्ज कराई। दर्ज कराने के लिए गया तो वहाँ SO साहब ने अनसुनी कर दी, CO साहब जी ने भी फ़ोन लगाया, उन्होंने भी अनसुनी कर दी। कहीं लंबे प्रयासों के बावजूद करीब लगभग 12 बजे जाके FIR दर्ज कर पाई है। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि मुझे न्याय चाहिए। मेरे परिवार के मेरे बच्चे सहमे हुए हैं, वो पढ़ने नहीं जा रहे हैं। मेरे बच्चे के सिर में चोट है और गंभीर अवस्था में है। अतः मैं न्याय की उम्मीद चाहता हूँ।
दिनांक 1 अक्टूबर 2024 को समय लगभग 8 बजे वादी धर्मवीर सनाफ लक्ष्मी नारायण निवासी उंदेरा थाना फतेहपुर सीकरी के बच्चे स्कूल जा रहे थे पढ़ने एक गाड़ी से। उसी में बच्चों के बैठने को विवाद को लेकर बच्चों के साथ मारपीट की गई, जिसके संबंध में थाना फतेहपुर सीकरी में BNS और SC/ST का अभियोग पंजीकृत किया गया है, जिसकी विवेचना मेरे द्वारा की जा रही है। नियमानुसार गुणदोष के आधार पर शीघ्र विवेचना का निस्तारण किया जाए।
मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और मामले की जांच की जा रही है। agra से UP तक के लिए अरविंद शर्मा की रिपोर्ट।